दोस्तो अगर आप किसी हॉस्पीटल में गए हो और आपकी परची बिल्कुल डॉक्टर के पांस पहुचने ही वाली हो at the same time कोई ऐसा serious patient आजाए जिसको डॉक्टर की immediate जहुरत हो तो आप क्या करेंगे हमें लगता है आपने से ज़्यादा तर लोग ये कहेंगे कि डॉक्टर साब पहले अब उन्हें देख लिजे हमें तो थोड़ी दिर बात भी देख सकते हैं लेकिन अगर किसी हॉस्पीटल ने बहुत धेर सारे patient पहुचे हो जिसमें almost 70% serious cases हो तो ऐसे time पे अगर डॉक्टर number wise ये serial wise देखने लगेंगे तो हो सकता है कि किसी patient के साथ पीछे tragedy हो जाए तो ऐसे time पे tragedy को avoid करने के लिए और same hospital resources में ज़्यादा तर patient को ठीक करने के लिए हमें triage system को implement करना होता है तो आईए इस वीडियो में जानते हैं कि triage system होता क्या है आखिर इस covid में triage system किस तरीके से implement किया गया था यह एक reason नहीं है number of cases, number of hospitals, population, covid protocols यह सभी चीज़े responsible है cases को कम करने में लेकिन हम इस वीडियो में सिर्फ triage system की बात करेंगे कि किस तरीके से covid के time में triage system को hospital में implement करके ज़्यादा से ज़्यादा patient को बचाया गया ट्रियाज एक तरीका होता है patients को categorize करने का उनकी medical जहुरत्यों के हिसाब से यह emergency rooms, wars और disaster में किया जाता है basically triage एक system है एक ऐसे वातावरण में जब medical resources बहुत कम हो और हमें यह decide करना हो कि किस के पास medical resources पहुँचना ज़्यादा जरूरी है triage system पहली बार 19-20 सताबदी में develop हुआ जब नेपोलियोनिक युद्ध के दोरान ज़्यादा लोग घायल हो रहे थे और world war first के बाद यह triage system और develop हो गया जैसे British military ने अपने घायल सिपाईयों को तीन category में divide किया था जो soldiers ज़्यादा घायल नहीं थे उनको priority दी गई थी और उनको तुरंत लड़ने भेज दिया गया था जिनको ज़्यादा medical attention की ज़ूरत थी उनको एक field hospital ने भेज दिया गया और जिन soldiers के बचने के chances बहुत कम थे उन्हें last priority दी गई थी लेकिन आज के date में ये triage system थोड़ा बदल गया है जिनको उसकी सबसे ज़्यादा ज़ूरत होती है और जिनके जान बचने की chances सबसे ज़्यादा होती है जैसे example के तौर पे इस्ट्रियाज चार्ट में देखिए यहाँ पर पहली priority उनको दी जारी है जिनके जिन्दई को खतरा है और उनके बचने की chances भी ज़्यादा है इस वज़े से इनको बहुत कम priority दी जाती है और ऐसे system के चलते इस COVID के time में hospital वालों को इनको मना करना पड़ता है लेकिन जितना आसान दिख रहा है उतना आसान है नहीं एक अच्छे ट्रिया system को maintain रखने के लिए data collection, data updating और coordination हर एक second करनी होती है इसको समझने के लिए हम मुंबई का example लेते हैं COVID के first wave में ही BMC को ये अंदाजा लग चुका था कि इस COVID-19 जैसे pandemic से निपटने के लिए triaging system बहुत जरूरी है इसलिए मुंबई ने अपने सभी ward में, मुंबई में total 24 ward है मुंबई ने अपने सभी ward में एक war room create किया अब सबसे पहले इन war rooms को COVID positive लोगों की एक list आती है government और private laboratories के तरब से और इन laboratories को हर दिन में दो बार inform करना होता है इन सभी ward rooms को कि कौन-कौन से patient positive आया है In fact, patient से पहले इन war room को पता होता है कि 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 report positive आया है फिर war room से उस patient के पास call जाता है और call पही सारी detail ली जाती है अगर patient के घर में isolate होने की बेवस्ता है और patient की हालत ज़्यादा खराब नहीं है तो उसे घर में isolate किया जाता है लेकिन अगर उसकी इस्तिती ठीक नहीं है तो उसको war room में फिर लाया जाता है फिर वार्रूम में लाने के बाद डाक्टर सभी पेसेंट के हिसाब से, सभी पेसेंट के सेचुईशन के हिसाब से ये डिसाइड करते हैं कि किसकी ज्यादा प्रियार्टी है बचाने की और किसको कितने medical equipment की ज़रूरत है फिर उसको triage system के हिसाब से divide कर दिया जाता है किसको hospital bed की ज़रूरत है, किसको oxygen की ज़रूरत है और किसको ICU की ज़रूरत है फिर आता है सबसे cutting काम, government hospital से और COVID-19 के facility के हिसाब से उनको coordinate करना होता है कि कहाँ पर किस patient को admit करना है अगर उनके ward वाले hospital पे उनको admit करना हो और वहाँ पर अगर bed available नहों तो फिर उसके दूसरे ward पे contact करके उनको patients को ambulance से फिर दूसरे ward में भेजा जाता है और वहाँ पर फिर उनको admit किया जाता है अब triage system में सिर्फ critical patient को ही नहीं दिखा जाता है बलकि mild symptom वालों को भी ध्यान रखना पड़ता है उनके monitor करना पड़ता है कि कहीं उनकी condition और खराब नहों हो जाए तो दोस्तों ये था Mumbai का triage system पूरे detail में लेकिन Mumbai में ही नहीं हमारे देश में और भी ऐसे दो राज यहां जहां पर triage system को implement किया गया है जैसे कि केरिला है तमिल नाडू है इन दोनों जगहों पर भी COVID cases को control करने के लिए triage system को implement किया गया और बहुत control भी हुआ सायद यही कारड है कि अभी के समय में कुछ cases बहुत कम आ रहे हैं बहुत जादा से जादा लोग को बचा लिया गया तो आज के वीडियो में बस इतना ही आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें comment करके बताएं बाकी अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद